नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है, हार्दिक अभिनंदन है। मैं SUBHASH CHANDRA SUDHA आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। आपका सभी का तहे दिल से हार्दिक आभार व्यक्त करता हूँ। और दोस्तों, आपने हमारे YouTube चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, शेयर नहीं किया है, लाइक नहीं किया है तो आप लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक रहेगा Jaliyavala Bag हत्याकांड, जो 13 अप्रैल 1919 को ये घटना हुई थी, उसके बारे में हम आज के टॉपिक में चर्चा करेंगे। देखते हैं रौलट एक्ट के विरोध में 6 अप्रैल 1919 को पंजाब में विभिन्न स्थानों पर हुई जनसभाओं, जुलूसों एवं हड़तालों की सफलता से पंजाब का लेफ्टिनेंट गवर्नर उस समय जो था ओ डायर को बड़ा ही आश्चर्य हुआ। अमृतसर में 9 अप्रैल 1919 को पंजाब के नेता डॉक्टर सत्यपाल एवं डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू के नेतृत्व में एक जुलूस निकला। आंदोलन का नेतृत्व कर रहे थे डॉक्टर सत्यपाल एवं डॉक्टर किचलू को 10 अप्रैल 1919 को गिरफ्तार कर अमृतसर से निर्वासित कर दिया गया या बाहर भेज दिया गया। पंजाब की स्थिति को देखते हुए श्रद्धानंद व डॉक्टर सत्यपाल के अनुरोध पर जब महात्मा गांधी जी पंजाब के लिए रवाना हुए, तब उन्हें दिल्ली के पास पलवल हरियाणा में रोककर वापस बम्बई भेज दिया गया। सरकार ने दमन चक्र चलाया। रौलट एक्ट के विरोध में सरकार के दमन चक्कर एवं डॉक्टर सत्यपाल व डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू की गिरफ्तारी के विरोध में अमृतसर के Jaliyavala Bag में 13 अप्रैल 1919 को एक सभा बुलाई गई। इस सभा की जानकारी प्राप्त होते ही संपूर्ण अमृतसर को जनरल डायर के हाथों में अंग्रेजी सरकार ने सौंप दिया था। दोस्तों, आगे देखते 13 अप्रैल को वैसाखी का दिन था। Jaliyavala Bag में ऐसे लोग भी थे जो गांवों से वैसाखी के मेले में भाग लेने के लिए आए थे। Jaliyavala Bag में लगभग बीस हजार लोग एकत्र हुए थे, जिसमें स्त्री, बच्चे एवं बुजुर्ग भी थे। दोस्तों, Jaliyavala Bag तीन ओर से मकानों से घिरा हुआ था एवं इसमें से निकलने का केवल एक मार्ग था। तो ये स्थिति अभी भी हम देख सकते हैं Jaliyavala Bag में जाकर कि ये किस प्रकार से बना हुआ है। दोस्तों, आगे देखते हैं, इसका एक ही मार्ग था। जब इस मार्ग का पता जनरल डायर को चला तो वह उस मार्ग को रोक लेता है। और आगे हम इस टॉपिक में बढ़ते हैं। जब 13 अप्रैल 1919 को साय लगभग 5 बजे यहाँ सभा चल रही थी, तब जनरल डायर ने 100 सिपाहियों के साथ इस बाग को घेर लिया। जनरल डायर ने भीड़ पर बिना चेतावनी दिए ही राइफलों एवं मशीन गनों से गोली चलाने का आदेश दे दिया। निहत्थी भीड़ पर तब तक गोलियां चलाई गई जब तक गोलियां खत्म न हो गई। आंकड़ों के अनुसार तीन सौ उन्यासी व्यक्ति मारे गए एवं बहुत से लोग घायल हुए। वास्तव में मरने वालों की संख्या इससे अधिक थी। जनरल डायर मृतकों एवं घायलों को उसी स्थिति में छोड़कर वहां से चला गया। यह बहुत ही निर्मम और हमारे लिए बहुत ही दुखद घटना थी। यह हत्याकांड Jaliyavala Bag हत्याकांड के नाम से जानी जाती है। इस घटना को ही हम Jaliyavala Bag हत्याकांड कहते हैं। इस कांड से देश स्तब्ध रह गया।
और बहुत ही दुख का समय हमारे देश के सामने था। इस हत्याकांड के बाद पूरे पंजाब में मार्शल लॉ लागू कर दिया गया। सरकार ने क्रूरतापूर्ण दमन चक्र चालू रखा। अमृतसर की जनता पर तरह तरह से अत्याचार किए गए। चौराहों पर सरेआम लोगों को कोड़ों से पिटवाना, कूदते हुए चलना, गालियों, गलियों से पेट के बल सड़क कर जाना, भारतीयों द्वारा अंग्रेज़ों को खड़े होकर सलाम करना एवं ऐसा न करने पर बेंत से मारना जैसे दंड देने के तरीके अपनाए गए। फौजी अदालतों, अदालतें लोगों को मनमानी सजाएँ देने लगी। अमृतसर के Jaliyavala Bag हत्याकांड के विरोध में पंजाब के कई शहरों में प्रदर्शन हुए। दोस्तों, आगे देखते हैं तो लोगों ने रेलवे, पुल एवं थानों को बहुत नुकसान पहुंचाया। पूरे देश में इस हत्याकांड के विरोध प्रतिक्रिया हुई। मानवतावादी कवि रविंद्रनाथ टैगोर ने अंग्रेजों द्वारा प्रदान की गई नाइट की उपाधि लौटा दी। शंकरन नायर ने वाइसराय की कार्यकारिणी से त्यागपत्र दे दिया। देश में इस कांड के विरुद्ध बढ़ते जन आक्रोश को देखते हुए ब्रिटिश सरकार ने इसकी जांच के लिए 19 अक्टूबर 1919 को हंटर की अध्यक्षता में एक जांच समिति गठित की। इसने मार्च 1920 में अपनी रिपोर्ट दी। जनरल डायर को सिर्फ सेवा मुक्त किया गया। ब्रिटेन में जनरल डायर की प्रशंसा कर उसका स्वागत किया गया। उसे बीस हजार पौंड की थैली भेंट की गई। ब्रिटिश संसद हाउस ऑफ लॉर्ड्स में जनरल डायर के कारनामों को उचित बताया गया। कांग्रेस ने Jaliyavala Bag हत्याकांड की जांच के लिए एक कमेटी नियुक्त की। इसमें मदन मोहन मालवीय, मोतीलाल नेहरू एवं महात्मा गांधी जी सम्मिलित थे। Jaliyavala Bag हत्याकांड से ब्रिटिश साम्राज्यवाद का घिनौना रूप सामने आया। इसके परिणाम स्वरूप ब्रिटिश शासकों के विरुद्ध देशव्यापी जन आंदोलन हुआ। तो दोस्तों, ये बहुत ही हमारे देश के लिए दुखद घटना थी, परंतु अंग्रेजी सरकार ने जनरल डायर का स्वागत किया और इस घटना के विरोध में हमारा देश है वो उबल रहा था। लेकिन क्या किया जाए, उस समय हमारा देश अंग्रेज़ों का गुलाम था। तो दोस्तों, ये जो घटना है ये बहुत ही हमारे देश के लिए दुखद घटना है, जिसमें हमारे देश के निर्दोष लोगों की हत्या जनरल डायर के द्वारा की गई। ये जनरल डायर ही था जो एकदम निर्मम हत्या का अपराधी माना जाता है। तो दोस्तों, ये था आज का टॉपिक Jaliyavala Bag हत्याकांड। 13 अप्रैल 1919 को जो घटना घटी थी, रोल्ट एक्ट जो एक नियम लाए थे अंग्रेज सरकार के द्वारा लाया गया था, उसके विरोध में यह घटना है। ये एक आम सभा बुलाई गई थी। इस घटना को अंजाम जनरल डायर के द्वारा दिया गया था। तो दोस्तों, आज का टॉपिक आपको कैसा लगा, हमारा वीडियो आपको कैसा लगा? अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो आप लाइक करें, कमेंट करें अपने दोस्तों को शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें दोस्तों, क्योंकि सब्सक्राइबों से ही हमारा उत्साहवर्धन होता है। हम नए नए टॉपिक आपके लिए लेकर आते हैं। हमारे वीडियो में छोटी कोई कमी रह जाती है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर हमें अवगत कराएँ, जिससे हम आने वाले वीडियो के अंदर हमारे टॉपिक के अंदर सुधार के साथ नया टॉपिक और नई ऊर्जा और नए उत्साह के साथ आपके सामने प्रस्तुत हों। तो दोस्तों, इसी के साथ आज का वीडियो हम समाप्त करते हैं और नेक्स्ट वीडियो के लिए हम वेट करते हैं, देखते हैं कि हमारे यूट्यूब चैनल पर आप सब लोग कितने एक्टिव हैं। आप सभी का हम तहे दिल से हार्दिक आभार व्यक्त करते हैं कि आपने हमारे यूट्यूब चैनल को इतना आगे बढ़ाने में तीन सौ तिरपन की जो संख्या है उसको पार करवाने में हमारा सहयोग किया। दोस्तों, इसके लिए हम आपके हमेशा आभारी रहेंगे। जय हिंद दोस्तों, जय माँ सरस्वती। स्वस्थ रहें, खुश रहें और अपने आप को प्रोग्रेसफुल बनाते हुए नए नए टॉपिकों के साथ अच्छी स्टडी और अच्छी पढ़ाई करते रहें, यही उम्मीद करता हूँ। जय हिंद, जय माँ सरस्वती।